दिन के कम से कम दस हज़ार अंडे तो ये ऐसे ही बेच देते हैं। सबसे यूनिक और सबसे अलग हट के एक omelette वाला बता रहा हूँ दोस्तों आपको, जो आपको पूरे इंडिया में कहीं नहीं देखने मिलने वाला है सिवाय यहाँ के। ये है निसर्ग omelette, जो कि कहाँ है मैं आपको बताऊंगा, लेकिन पहले इसकी खासियत सुन लो। यहाँ पे कंटिन्यूसली ये भैया omelette बनाते रहते हैं। सुबह सुबह छः बजे से लोग यहाँ पे जाके ब्रेकफास्ट स्टार्ट कर देते हैं और शायद बारह बजे तक तो इनके सारी omelette की डिशेस खत्म हो जाती है। अस्सी रुपए से लेके दो सौ तीस, ढाई सौ, तीन सौ रुपए तक की यहाँ पे आपको डिश मिलने वाली है। स्टार्ट करते हैं भैया अंडे का omelette बनाने से, क्योंकि यही इनका बेस है। कुछ भी ये बनाते हैं, जैसे कि एग सैंडविच हो गया या कुछ भी हो गया, उसके पहले इनको ये अच्छा सा बढ़िया क्रिस्पी omelette रेडी करना होता है, जो कि ये बैक टू बैक अपने छः से सात तवा पे एक साथ बनाते हैं। इसके बाद दोस्तों इस पे ब्राउन ब्रेड ये यूज़ करते हैं, जो कि एक हेल्दी ऑप्शन है, क्योंकि सुबह सुबह यहाँ पे लोग वॉक करने आते हैं और वो एक हेल्दी ब्रेकफास्ट चाहते हैं। इनकी टेक्निक बहुत ही अच्छी है इस omelette को फ्लिप करने की, बिना किसी गलती की गुंजाइश के ये बैक टू बैक इसको फ्लिप करते रहते हैं और कंटिन्यू ये बनाते रहते, चाहे वो गर्मी हो, बारिश हो या ठंडी का मौसम हो, इनके अंडे रुकते नहीं हैं। अब अगर आपकी डिश चिकन वाली है तो ये omelette के ऊपर इनका फेमस चिकन मसाला डालते हैं, जो कि मिन्स चिकन से बना हुआ होता है। एक फिलिंग देता है इस omelette को और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। पूरे सैंडविच में चार चांद लगाने का अगर किसी ने ठेका लिया है तो वो है इनकी ये चिकन की कीमा। ये डालने के बाद दोस्तों जिन जिन का ऑर्डर, क्योंकि ऑर्डर बैक टू बैक यहाँ पे दस पंद्रह एक साथ में आते हैं। हमने ट्राई किया था इनका सबसे हेल्दी वर्जन, जिसमें ब्रोकली और बहुत ही महंगी महंगी सब्जियां थी, यानी कि जो पर्पल कैप्स, कैबेज होती है, रेड ग्रीन और येलो कैप्सिकम होती है, और ब्रोकली के साथ साथ इन्होंने चीज़ जो यूज़ किया था वो भी एक हेल्दी चीज़ ऑप्शन था। मेन जो इनका स्वाद बढ़ाती है दोस्तों वो चिकन के साथ साथ इनकी सीक्रेट चटनी है दोस्तों, जो कि हरे पुदीने की चटनी रहती है, वो भी ये डालते हैं इसके बीच में, और एक उससे देसी तड़का आपको मिलने वाला है आपके omelette में। ये देखिए, इसी की मैं बात कर रहा था, इतना सुर्ख ग्रीन कलर है दोस्तों, ये मानो प्योर पालक से बनी हो, लेकिन ये पालक से नहीं बनी है, ये धनिया और पुदीना की चटनी है, जो कि बहुत ही खट्टी मीठी होती है, मीठी तो नहीं होती है, खट्टी होती है। और फिर ये फिलिंग, इनकी जो मेन सीक्रेट ये चिकन वाली फिलिंग है, हर अंडे में ये दोस्तों डालते ही हैं। अब दोस्तों बाद में जहाँ की कर रहा हूँ वो है फेमस कमाटी बाग, जो कि है बड़ौदा यानी कि वडोदरा का, जहाँ पे लोग सुबह सुबह एक अलग ही कल्चर है ब्रेकफास्ट का। यहाँ पे अच्छे अच्छे या यूजुअली संडे और सैटरडे यानी कि वीकेंड के टाइम पे अच्छे अच्छे घर के लोग फैमिली वाले अपनी स्टॉल लगाते हैं। उनकी जो भी खासियत है जिसमें वो एक्सपर्ट हैं वो यहाँ पे आके वो सेल करते हैं।
ब्रेड omelette ही नहीं दोस्तों, यहाँ पे आपको डोनट्स, चीज़ केक बहुत कुछ मिलेगा। और ये भैया ने रेडी किया है हमारा हेल्दी वाला सैंडविच, जिसमें है ब्रोकली और बहुत कुछ, यानी कि कैप्सिकम वगैरह सब कुछ हेल्दी ऑप्शन है। ब्राउन ब्रेड से लेके फिलिंग तक हेल्दी है। अब ये कट करना चालू हो चुका है, यानी कि ये जो स्लॉट था सैंडविच इसका वो रेडी हो गया है। अब स्टार्ट होगा दोस्तों लोगों को सर्व करना, और ये भी एक बहुत बड़ी कला है। कौन सा ऑर्डर किसका है ये पता होना भी एक मेन चीज़ है कि आप सिर्फ बनाते जा रहे हो वो मेन नहीं है, लोगों का ध्यान भी रखना है ऑर्डर। और भैया वही बता रहे हैं लोगों को कि देखिए ये वाला ऑर्डर उसका है। अगर टेस्ट की बात करूँ तो बहुत ही यूनिक टेस्ट था, कुछ हटके था दोस्तों, टेस्टी था, अच्छा था। मैं जहाँ से बिलोंग करता हूँ दोस्तों, जो कि सूरत है, वहाँ पे बहुत सारी अंडे की डिशेस मिलती है, लेकिन ऐसी डिश यहाँ भी नहीं मिलती है। अब जैसे कि आप जानते हो, आप गुजरात में हो, आप सूरती के साथ हो, तो यहाँ पे ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो चीज़ के बिना ना बनती हो। हेल्दी सैंडविच मैंने बनवाया था, लेकिन मेरा मन नहीं हुआ कि मैं इतना हेल्दी खाऊं, तो मैंने इसमें चीज़ डलवाया है। भर भर के भैया ने रियल अमूल चीज़ डाला है, और भाई जो टेस्ट में चार चांद लगाया है वो इस चीज़ ने लगाया है। अच्छा, अब एक और टेक्निक या यूँ कहूँ कला है दोस्तों कि चीज़ तो आपने डाल दी, अब चीज़ को पकाना भी तो है, कच्ची चीज़ आपको सर्व नहीं करते यहाँ पे। तो इसको इस टॉर्च से जो है वो ऊपर से लाइट करके और इसको थोड़ा सा हल्का सा जलाते हैं या बर्न करते हैं, एकदम जलाते नहीं हैं बट पकाते हैं, जिससे वो चीज़ मेल्ट होती है और बहुत ही, और ये मेरा रेडी हो चुका है भाई, बहुत ही टेस्टी था। आप भी ट्राई करना कमाटी बाग में, बड़ौदा में ये भैया है Nisarg egg and paratha. Follow करना मत भूलना, लाइक करना मत भूलना और सजेस्ट करना तो बिल्कुल।